नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो के अंदर आज बात करेंगे पांच सवालों के उपर जो अक्सर हमारी किराना दुकान के अंदर हमारे सामने आ जाते हैं ये जो सवाल है आज मेरे साथ बीते हैं और मैंने इसे जो नोट बुक के अंदर नोट कर लिया और सोचा आपके साथ शेयर करूँ क्योंकि लोगों के साथ अक्सर ये प्रोब्लम आती रहती है कि कुछ चीजे होती है उसका जो क्यलकुलेटर से किस तरीके से उसका जवाब निकाला जाए कुछ प्रोब्लम होती है उनका कैसे जवाब दिया जाए तो मैं आपके साथ में शेयर करूँगा एक विक्ति आके मेरे पास में कहता है कि सर पचास रुपे की इलाइची दे दीजिए तो पहला क्वेश्चन बन जाता है इलाइची का रेट दो हजार रुपे है तो पचास रुपे की कितने इलाइची देंगे तो मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि आपको क्या करन हैं कितना देना है मतलब 50 रुपे का देना है 50 रुपे भाग उस चीज की वैल्यू मतलब उसका रेट 2000 रुपे ये निकाला और आगया 25 ग्राम मतलब मुझे उसे 25 ग्राम इलाइची देनी है ठीक है बिल्कुल असान है और भी कुछ ले सकता है वो बदाम, काजू, ड्राइफरूट कुछ भी ले सकता है अगर इस तरीके की कंडिशन आ जाती है किसी के साथ में तो इस तरीके से बिल्कुल किया जा सकता है कुछ नहीं आपको कोई भी अंगुलियों पर गिनने के जरूरत नहीं है बस कैल्कुलेटर लिया और बिल्कुल एक स्टेप से मेजर कर दिया और उसको वो समान तोल के दे दिया तो मैं पहले ये सारे क्वेश्चन पढ़ लेता हूं उसके बाद में आपको बताता हूं और अगर आपको ये सारे क्वेश्चन आते हैं तो कमेंट्स में आप इनका सब का जवाब दे सकते हैं और दूसरा ये देखिए गुड़ का रेट 36 रुपे है तो 100 रुपे का गुड़ कितना आएगा अकसर ग्राक हमसे आगे पूस्ता है सब 100 रुपे का पला जाएगा ठीक है क्योंकि बुजिया की जो नॉर्मली पेकिंग होती है वो 400 ग्राम आती है अगला क्वेश्चन है मिश्री का रेट 80 रुपे है तो कोई ग्राहक 21 रुपे आपके पास में खुले लेके आ गया कहता है 21 रुपे की मिश्री दे दो तो आप कैसे निकालें कि आमें कितने मिश्री देनी है चाय पत्ति का रेट 500 रुपे है तो 10 रुपे की कितनी चाय पत्ति आएगी तो हम एक करके अगर आपको इन सवालों के जवाब पता है तो आप कमेंट्स में लिखके मुझे जरूर बताएं और इन चीजों की प्रैक्टिस गर पे जरूर हैं दूसरा पहला हम कर चुके हैं दूसरा हम करते हैं कि गुड का रेट 36 रुपे है तो मैंने आपको बताया कितना देना है 100 रुपे का भाग रेट 36 तो हम उसे 2 किलो 770 ग्राम 2.7 केजी हम उसे गुड दे सकते हैं मतलब 2 किलो 700 ग्राम के लगबग हम उसे गुड दे सकते ह अगला question है बिल्कुल असान सी question है बिल्कुल असान तरीका है निकालने का अगला देखो ये जो तीसरा question है उसके अंदर condition है बन जाती है मान लेजिए आपके पास कोई agent आता है जो किसी बुजिया का agent है बिकाजी हो सकता है, वो कहता है कि सर बुजिया का रेट 200 रुपे किलो है 200 रुपे किलो, तो हम कहेंगे यार 200 रुपे किलो नहीं, मुझे पैकेट का रेट बता कितना तो आप बताईए कि 200 रुपे किलो है तो एक पैकेट का रेट कितना पड़ेगा बिल्कुल आसान तरीका है जब बात आती है बुजिया नमकीन के बारे में तो जब वो जितना रेट बताता है 200 उसमें भाग में 2.5 कर देना है तो 80 रुपे किलो बुजिया का रेट हो गया मतलब 80 रुपे हमें पैकेट आने का रेट हो गया तो यह हुआ 200 रुपे किलो माली जी कोई व्यक्ति कहता है मतलब हम 70 रुपे किलो बुजिया है तो उसका किलो का भाव कैसे निकालेंगे तो आपको क्या करना है 70 गुणा 2.5 इस वार गुणा कर देना है 2.5 से तो उस बुजिया का रेट हो गया 175 175 रुपे किलो अब अगला कोश्चन है कोई ग्राहक आता है कि 21 रुपे का परशाद दे दीजिए मिश्यरी का ठीक है और 80 रुपे रेट है तो हम क्या करेंगे 21 भाग 80 ठीक है 260 ग्राम तो हम उसे 260 ग्राम मिश्यरी दे देंगे 20 रुपे की आएगी 250 ग्राम और 21 रुपे की 260 क्योंकि उसने हमें 1 रुपे आउपर दिया है तो उस हिसाब से हमें उसको पूरा वजन देना पड़ेगा अब देखिये बात करते हैं चाय पत्ती में अक्सर ये प्रोबलम आती है कोई व्यक्ति कहता है कि 10 रुपे की चाय पत्ती दे दो मान लीजे वो केता है हमें खुली चाय पत्ती लूज चाय पत्ती चाहिए तो आपको 10 ऊपर डालना है भाग चाय पत्ती का रेट 200 रुपे उसके बाद में आजेगा 0.04 मतलब 40 ग्राम ये चीजें आपको प्रैक्टिस से ही आएंगी ये चीजें आप जब प्रैक्टिस करेंगे इन तब ही आप क्या कीजिए घर पे बैट के किर्याना वाले घर पे बैट के या जब भी आपको टाइम मिले इन चीजों की जरूर प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि ये चीज़ें धीरे-धीरे करते आपको बिलकुल असान हो जाएंगी और आपको कोई भी समान मांगेगा बिलकुल असानी से आप उसका जवाब दे सकते हैं मान लिजिए कोई ग्राक आके कहता है कि को 70 रुपे की चीनी कितनी आएगी तो आप बिलकुल असानी से निकाल के बता सकते हैं मान लो चीनी 40 रुपे किलो है तो 70 रुपे की आप बता सकते हैं कोई भी चीज पूछता है कई बार ग्राक लेता नहीं है लेकिन तरीके से पूछ लेता है मानली जी ग्राक कहता है कि मुझे 120 रुपे की लाइची चाहिए कितनी दोगे तो आपको तरीका आना चाहिए 120 रुपे की लाइची तो आप 120 बिल्कुल असानी से कल्कुलेटर लेजिए 120 बाग 2000 कर दीजिए उसका कहा देंगे कि सर्थ 60 ग्राम आएगी 120 रुपे की लाइची तो इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से बिल्कुल इन तरीकों से रेट निकाल सकते हैं तो मैं दुबारा सुत्र बता देता हूँ कितना देना है मतलब पैसे जितने का पैसे मांगा है ना मालों 50 रुपे की चीज़ उसने मांगी है भाग रेट उस चीज़ का रेट क्या है 2000 रुपे तो हम उसको इलाइची कितनी देंगे दुबारा देखिए 50 भाग 2000 रुपे करते हैं तो 25 ग्राम इलाइची हम उसे दे देंगे ये तरीका है equation है ये हल करने का आप गर पे practice करके ये सीख सकते हैं और ये जो चीजे हैं आपकी लोग अक्सर किराना की दुकानदारी से इसलिए कतराते हैं क्योंकि जो ये सवाल होते हैं ये हल करना बहुत जादा मुश्किल हो जाता है मतलब कोई rate वगरा निर्धारित करना मुश्किल हो जाता है इस equation से इन चीजों से आप किराना का असानी से rate निकाल सकते हैं और अपनी दुकानदारी के अंदर आप माहिर बन सकते हैं धुरंदर बन सकते हैं अपनी किराना की दुकानदारी का तो दोस्तों चैनल को subscribe जूरूर कीजिए इसी तरीके के important मैटपूर और ज्यानवर्दक वीडियो बनाता रहता हूं सिर्फ आपके लिए तो चैनल को subscribe कर लिजिए वीडियो को like कर दीजिए शेर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद